भक्ति आंदोलन के जो परमुक्संत हैं, उनमें जो सबसे पहला नाम आता है, वो है रामानुज का ये वेश्णों धर्म के अनुवाई थे और विशिष्टा द्वेश्दर्शन के प्रणिनाते थे, सगून इसुरु में विश्वास करते थे ये पर्थम संते जो ग्यान के इस्तान पर भक्ति को मुक्ति का साधन मानते थे, इनका जनम तमिलाडू में हुआ, रामानुज ने अपने गुरु पर यादव परकास के कांची में विदान्त की शिक्षा गरण की, इस तरह से इन्होंने जो दक्षिन भारत हैं, उसमें भक्त आंदुलन का परचार परशार किया, और ये पर्थम संते जिसने ये बताया कि ज्ञान के इस्तान पर भक्ति से भी मुक्ति का प्राप्ते के जाती हैं, दूसरे जो संत हैं, वो है निम्भार्क, ये रामानुज के इसमकालिन थे, इन्होंने दुएता देवेत दर्शन का प प्रति पादन किया, वह संकर्व रामानुज के दर्शन का विरोध किया. वे लक्षमी नारायन के उपासक थे और दक्षिन भारत के निवासी थे, इस प्रकार रामानुज ने विषिष्टा दुएत, निम्मारक ने दुएता दुएत और माद्वाचार्य ने दुएत यानि जो अंदुलन ह्वरति इस स्ष्व दायो उसको दखेंदृ भारति में लाने काया किया गया एक प्हहले महान भकती अंदुलन के संह थे तथा रामानूज के ये शिश्यत थे परन्तु इनोंने विश्नों के स्तान पर राम के भक्ती की रामानन्द ने शेव और वेष्णु धरम में सम्नुवे इस्तापित किया यानि दोनों के अंदर जो सम्नुवे की बात है वो कि इनका जनम इलाबाद में, ब्रामन परिवार में हुआ था इन्होंने सेंसकर्थ के इस्तान पर हिंदी में उपदेश दिये जिसे आंदोलन की लोग प्रियता बढ़ी क्योंकि जो इन्दी है वो सब लोग समझ लेते थे जबकि सेंसकर्थ सारे लोगों की समझ से बाहर थी उन्होंने सभी वर्णों को उपदेश दिये यानि जैसे अपन पहले वीडियो में वचर्चा कर चुके हैं कि भक्ति आंदोलन के जो संथे उन्होंने जाती पर था या जो जाती पाती का विवेत था उससे दूर रहने का दूर रखने का लोगों को प्रियास किया सभी जातियों को समान वानते थे और इनके बारा सिस्य थे इन बारा सिस्यों में विविन जातियों के थे जैसे रहदास, कबीर, धन्ना, पीपा, सजन जो कशाई था, सेन जो नाई था इस परकार हर जाती के लोग इनके सिस्य थे इन्होंने ये बताया कि मौक्ष प्राप्ति के लिए कोई जाती है वो बादा नहीं है और कोई भी व्यक्ति भक्ति के माद्देम से मौक्ष की प्राप्ति कर सकता है। तो रामानंद मुखे संथे पंदरावी सदीगे और जिनोंने जो बक्ती परंपरा थी उसको उत्तरभारत में शुरू किया, इनके जो बारा सेचे थे इनोंने फिर पूरे उत्तरभारत के अंदर इस बक्ती आंदुलन को परचारित और परशारित किया. कबीर का जनम 1425 इस्वी में वहा, कबीर ने निरू निमा नामक जुला दंपती ने वारानाशी में लहर तारा के तालाब के पास से पाया, यानि इसनके जो माता पिता थे, उन्होंने इनको छोड़ दिया था, और वहीं से ये जुला दंपती था, जो इनको लेकिया, कबीर अ कबीर वो निर्गून भक्ति के थे, यानि उन्होंने इस्वर का कोई रूप नहीं माना, निराकार इस्वर को माना है, हिंदू-मुस्लिम एकता के ये बात करते थे, यानि इन्होंने कहा कि हिंदू और मुस्लिमों में कोई फरक नहीं है, सब एक जैसे हैं, इन्होंने मूर रविदास रविदास के बजन गुरुगरन साइब में संगरी थे, ये भी रामनंद के सीश्य थे, नीम जाती से आते थे, इनका जनम वारानाशी में हुआ था और इनोंने भी भक्ति प्रंप्रा को आगे वड़ाया, गुरु नानक, इनका जनम 1470 में तलवंडी पंजाब पाकिस्तान के खत्री प्रिवार में हुआ, ये भी कबीर की भांती निर्गुन इस्वर के उपा सकते, यानि इस्वर एक ही है, उसका कोई रूप रंग नहीं है, तथा जाती पाती आडमरों में विश्वास नहीं करते थे, मुर्ति पूर्जा तिर्थियात्रा अधिके विरोधी थे, या उपने भी इस समय के संत हुए हैं, जैसे आपने पहले पढ़ चुके हैं, कि इन्होंने ये कहा है कि इस्वर के नाम अलग हैं, लेकिन वो है ही कि उसको विविन वेक्ती अलग-अलग नामों से पूछते हैं। ये कबीर के सरवस्रेश शिश्यों में थे, रास्तान के नरेणा में इनकी मुख्य गदी है, इस मत को मानने वाले राजस्तान के अंदर मिलते हैं, मुख्य थे, दादू ने भी मूर्ति-पुजा, जाति-प्रथा वे करम-कांड का विरोध किया, बाद में दादू-पंत की पांच साखाएं हो गई, और ये साखाएं थी खालसा, विरक्त, उत्रोध, खाकी, नागा, अकबर ने दादू को धार्मिक चर्चा के लिए एक बार फतेपुर सीकरी भी बुलाया था, दादू-पंत के जो सत्संग इस्तले हैं उनको अलग दरीवा के नाम से जाना जाता ह और दादू की जो सिशे परंपरा थी उसमें एक सो बावन मुख्य सिशे माने जाते हैं, जिनमें से सो एकांतवाशी थे, सेस बावन सिशे बावन इस्तम कैलाने लगे, तथा बावन इस्तानों पर दादू द्वारे बनाये गए, इस तरह से दादू-दयाल ने भी अधिया गाम में ब्रह्मन परिवार में वा और शिक्ष्या पूरी करने के बाद में इन्होंने विद्या सागर की उपा दी कि बंगाल के अंदर गोडी ये वेशनव धरम की इन्होंने इस्तापना की और बेदा बेद संपरदाय भी इनके द्वारा चलाया गया, तो ये भी एक परमुखे शंत थे जो जिन्होंने भक्ति पर बल दिया, प्रेम और भक्ति पर बल दिया, भक्ती गीतों ओर रचा, मीरा भाई, मीरा भाई भक्तिकाल की महान महिला संथी, इनका जनम कुड की मेरता में हुआ, इनके पिता राजा रतन सिंह राठोड थे, इनका व्यवा राणा सांगा की पुत्र बोजराज चेवा, और बोजराज की मर्त्यु के बाद यह कर्शन बक्ती में लीन होगी, यानि सगून बक्ती प्रंप्रा की महानसंती, कर्शन को अपना पतिमाना, तथा राज़स्तानी, तथा बर्ज बासा में गितों की रचना की. सूरदास, ये अकबरवज आंगिर के समकालिन थे, तथा जनम से यंदे थे, सगून बक्ती के उपासक थे, कर्षन की बक्ती क्या करते थे इन्होंने बर्ज वासा में सूर सागर, सूर सुरावली तथा साहिते लेरी की, रचना की तूलसिदास, ये भी सगून बक्ती को मानने वाले थे, और इन्होंने राम की पुझा की, अब दिवासा में राम चरित्र मानस की रचना की, इसके अलावा इन्होंने बहुत से गरंतों की रचना की, जिनमें दोहावली, गितावली, कवितावली, विने पत्री का, वेराग्य संदीपनी, बर्वे रामायन इनकी परसिद रचने हैं, तुलसिदास अकबर के समकालिन थे, इन संतों के अलावा बलवाचारिये, जो कि कर्षन देवराय के समकक्स थे, इन्होंने वैश्णव संपरदाय के स्तापना की, यानि ये भी सगुन भक्ति के उपासक थे, और ये कर मुर्ति पुजा पर बल देते थे, और अंग जयब के समय शिरिनाजी की मुर्ति को उद्यपूर पहुंचा दिया, और आज नाद द्वारा में वो मुर्ति पर्तिष्टा पित है, इस परकार से इस समय अनेक भक्ति संत हुए, जिन्होंने भक्ति प्रंप्रा को अगे किसी रूप के पुजा करते थे, इनमें मुखेत राम और कर्षन की पुजा होती थी, और कुछ संत ऐसे थे, जिन्होंने न्रगून जो भक्ति की परंपराी उसको अगे बढ़ाया, इन्होंने इस पुजा उन्होंने का प्रूप नहीं होता और उसकी पुजा ये लोग करत इन सबी ने जाती प्रता का विरोध किया और विविन जातियों में समन्वे का प्रियास भी किया धन्यवाद